नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे। सो जैसा कि आज हम जो है यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि केमिस्ट्री के एमसीक्यूज़ हैं, NOMENCLATURE है ORGANIC COMPOUNDS का, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो है ये चैप्टर है। सो उससे पहले हम यहाँ पे थोड़ा सा BEd JBT वालों के लिए सूचना भी देंगे, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Pariksha app पे आपके लिए जो है H P TET H P T G T के लिए टेस्ट सीरीज़ या मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं। तो सबसे पहले तो Pariksha app को डाउनलोड कीजिए। इस ऐप का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कीजिए। H P TET, T G T medical, non medical, H P TET, T G T arts, इन सभी की जो टेस्ट सीरीज़ है आपको अवेलेबल है। तीनों के टेन टेन टेस्ट हैं, एक टेस्ट सीरीज़ में वन फिफ्टी क्वेश्चंस हैं एंड टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ की जो है वो एक टेस्ट सीरीज़ है। तो जैसे ही आप GK trick, अ, कोड यूज़ करेंगे fifty, GKTRICK50 code use करेंगे, आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। तो वही टेस्ट सीरीज़ आपको one forty two one fifty rupees की आपको मिलेगी, ठीक है। तो आपको one forty two one fifty rupees में टेन टेस्ट सीरीज़ मिल रही है। तो ऐसे में आपके लिए एक सुनहरा मौका है, ठीक है। जो एच पी टेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये लाभदायक है, क्योंकि आपको भी क्वेश्चंस वहीं से सिमिलर रहते हैं, और जो टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये लाभदायक है। दोनों के लिए ये बनाई गई है। सो अभी जो है आप सबसे पहले H P TET, T G T medical, non medical, H P TET, T G T arts जो है टेस्ट सीरीज़ लीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए और GKTRICK50 code use करना मत भूलेगा, तभी आपको जो है फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा, ठीक है। और किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप जे ओ ए की क्या कर रहे हैं, ठीक है, एच पी स्टेट पुलिस की कर रहे हैं, तो आपके लिए जो है ये टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। वहाँ पर भी आपने GKTRICK50 code use करना है, आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। तो जाइए Pariksha app को डाउनलोड कीजिए, मॉक टेस्ट का और टेस्ट सीरीज़ का फ़ायदा उठाइए। तो यहाँ पे हम बात करते हैं, अभी थोड़ा सा हमने बोला था कि जेबीटी और बीएड के बीच के, के लिए जो है एक न्यूज़ आई है। तो हिमाचल प्रदेश बीएड डिग्री धारकों को बड़ा झटका लगा है, ठीक है। तो आपको पता है कि जेबीटी के जो, अ, टीचर्स होते हैं उनमें बीएड को भी शुमार किया गया था। तो ऐसे में उन जो बीएड जो धारक थे उनको जो है वो बाहर कर दिया गया है। हिमाचल में बीएड डिग्री धारकों को बड़ा झटका लगा है। अब पहली से पाँचवीं कक्षाओं के छात्रों को पढ़ाने के लिए जेबीटी और डीएलएड ही पात्र होंगे, ठीक है। प्रदेश सरकार ने एनसीटी को पत्र जारी कर यह स्पष्ट कर दिया है। शिक्षा सचिव की ओर से जारी पत्र में स्पष्ट किया गया है कि बीएड डिग्री धारक पहली से पांचवीं कक्षाओं को पढ़ाने के लिए पात्र नहीं होंगे, इन्हें छठी से दसवीं कक्षाओं को पढ़ाने के लिए ही पात्र माना जाएगा। तो मुद्दा क्या था कि जेबीटी वाले जो थे उसमें जो है बीएड को डाला गया था, ठीक है। तो अब जो है उन बीएड धारकों को जो है बाहर निकाल दिया गया है, बाहर का रास्ता निकाल दे दिया गया है। तो ऐसे में जो है अब JBT वाले ही जो है या डीएलएड वाले ही जो है पहली से लेकर पाँचवीं तक पढ़ाने के लिए पात्र होंगे, बीएड धारक नहीं पात्र होंगे। तो ये न्यूज़ थी बताने के लिए। तो अभी चलते हैं फर्स्ट एमसीक्यू की ओर। Picric acid is the product of, जो पिक्रिक एसिड है वो किसका प्रोडक्ट है? सबसे पहले पिक्रिक एसिड का जो आईपेक नेम है वो है आपका टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनोल, ट्राइनाइट्रोफिनोल। तो फिनोल आ गया है तो ये किसका प्रोडक्ट हुआ? फिनोल का ही प्रोडक्ट हुआ। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। देखिए जितने भी मेरे वीडियोज़ हैं आपको आई बटन में मिल जाएंगे, ऊपर मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। केमिस्ट्री आप वहां से तैयार कीजिए, अच्छे से तैयार कीजिए। ऑर्गेनिक मैंने बहुत अच्छी कराई है, उसमें सारे के सारे MCQs कवर अप कराए हैं, ठीक है, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो फिनोल के मैं कुछ प्रोडक्ट्स बता देता हूँ आपके आपको। तो कैटिकोल भी इसी में आता है जिसका नाम है बेंजीन वन टू डायोल। रेजोर्सिनॉल भी इसमें आता है, ठीक है, जिसका नाम है बेंजीन वन थ्री डायोल, ठीक है। क्यूनोल भी इसमें आता है जिसका नाम है बेंजीन वन फोर डायोल, हाइड्रोक्यूनोन भी बोलते हैं उसको। पायरोगैलोल भी इसमें आता है, बेंजीन वन टू थ्री ट्रायोल। हाइड्रोक्विनोल भी आता है इसमें, बेंजीन वन टू फोर ट्रायोल। फ्लोरोग्लूसिनोल भी आता है इसमें, बेंजीन वन थ्री फाइव ट्रायोल। क्रिसोल भी इसमें आता है और पिक्रिक एसिड भी इसमें आता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। एल्डिहाइड्स में बेंजाल्डिहाइड आता है, फिनाइल एसिटल्डिहाइड आता है जिसको हम बोल देते हैं टू फिनाइल इथेनल, और फोर फिनाइल ब्यूटेनल आ जाता है। कार्बोक्सिलिक एसिड में benzoic acid, toluic acid, salicylic acid, phthalic acid, isophthalic acid, terephthalic acid आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the common name of isopropyl benzene? Isopropyl benzene का कॉमन नेम क्या है? तो जनरली जो है आइसोप्रोपाइल बेंजीन को हम इस तरह से बनाते हैं, ठीक है, इस तरह से ये आपका आइसोप्रोपाइल बेंजीन का स्ट्रक्चर है। तो क्या बोलते हैं हम इसको? क्यूमिन बोलते हैं। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कैटिकोल का आईपेक नेम बोल देते हैं हम बेंजीन वन टू डायोल, वन टू डायोल। फिर आपका हाइड्रोक्विनोल का, हाइड्रोक्विनोल का बेंजीन वन टू फोर ट्रायोल। पायरोगैलोल बोल देते हैं बेंजीन वन टू थ्री ट्रायोल। क्या बोलते हैं? बेंजीन वन टू थ्री ट्रायोल। तो यहाँ पे जो आइसोप्रोपाइल बेंजीन का नेम है वो डी ऑप्शन है, क्यूमिन। आंसर की आपको लास्ट में मिल जाएगी इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, anisole are the product of, very important question पूछा गया था ये, ठीक है। एनिसोल जो है आपका प्रोडक्ट किसका है? तो जनरल जो एनिसोल जो प्रोडक्ट है उसको बोलते हैं मिथॉक्सी बेंजीन। क्या बोलते हैं? मिथॉक्सी बेंजीन। और ये जो है आपका इथर का प्रोडक्ट है, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ईथर का प्रोडक्ट, ईथर के प्रोडक्ट में फेनिटोल भी आता है जिसको हम इथॉक्सी बेंजीन बोलते हैं, या फिर डाई फिनाइल ईथर भी आता है जिसको हम फिनॉक्सी बेंजीन बोलते हैं। ठीक है, तो एनिसोल किसका प्रोडक्ट है, मिथॉक्सी बेंजीन किसका प्रोडक्ट है, आपका ईथर्स का। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the IUPAC name, IUPAC name of resorcinol. Resorcinol का मैंने आईपैक नेम अभी बताया आपको कि बेंजीन वन थ्री डायोल इसका आईपैक नेम होता है। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। बेंजीन वन थ्री फाइव ट्रायोल किसका होता है, फ्लोरोग्लूसिनोल का, फ्लोरोग्लूसिनोल का। ठीक है, ठीक है। और फोर मिथाइल फिनोल किसका होता है, क्रिसोल का। किसका होता है, क्रिसोल का होता है। ठीक है, और टू मिथाइल फिनाइल इथेनॉल किसका होता है, फिनाइल एसिटल्डिहाइड का। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो रेसोर्सिनॉल का IUPAC name benzene one three diol, A option इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, benzene one two dicarboxylic acid is the IUPAC name of. जो बेंजीन वन टू डाइकार्बोक्सिलिक एसिड है वो किसका आईपैक नेम है, तो वो है आपका थैलिक एसिड का आईपैक नेम। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आइसोथैलिक एसिड का IUPAC name benzene one three dicarboxylic acid. ठीक है, और टेराथैलिक का benzene one four dicarboxylic acid. Salicylic acid का ये मैं पहले भी करा चुका हूँ, two hydroxy benzoic acid, two hydroxy benzoic acid उसका नाम है। तो यहाँ पे benzene one two dicarboxylic acid का किसका है, थैलिक एसिड का। ये सारे के सारे जो है वो आपके कार्बोक्सिलिक कंपाउंड्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the other name of aniline. Aniline का अदर नेम क्या है, तो देखिए जो एनिलीन कंपाउंड है वो आपका जनरली एमीन है, एक तरह से अमाइंस हैं, तो उसको हम जो है बेंजीन के ऊपर अमाइन ग्रुप लगा के बनाते हैं। ठीक है, इस तरह से, तो उसको हम एमिनो बेंजीन भी बोलते हैं और बेंजीन अमाइन भी बोल देते हैं। ठीक है, तो बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर है, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, two five four six trinitrophenol also called as. जो टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनोल है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं आप पिक्रिक एसिड, पिक्रिक एसिड। तो ये आपका जनरली फिनोल होता है, फिनोलिक कंपाउंड होता है। ठीक है, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। क्रिसोल का मैंने बता दिया है आपको, फोर मिथाइल फिनोल, इसको बोलते हैं क्रिसोल।
ठीक है, ट्राइनाइट्रोटोल्यून जिसको हम टीएनटी बोलते हैं, टीएनटी जो ये आपका कंपाउंड है वो नाइट्रो ग्रुप का कंपाउंड है, ठीक है, नाइट्रो ग्रुप का कंपाउंड है, ठीक है, टीएनटी इसको बोलते हैं। सो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Xylene is the product of which aromatic hydrocarbon. इनमें से जो xylene है वो किसका प्रोडक्ट है? तो देखिए जो xylene है वो आपका एक तरह से एरीन है, एरोमेटिक प्रोडक्ट। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following metal is used in Grignard reagent. Grignard reagent में कौन सा मेटल यूज होता है? तो देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में अल्काइल ग्रुप, ठीक है, मैग्नीशियम और हेलोजन यूज होता है, ठीक है, halogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ठीक है। तो वहाँ पे मैग्नीशियम आपको दिख रहा है, तो आपका कौन सा आंसर है? बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, vinyl also called as. Vinyl को हम क्या बोलते हैं? विनाइल को हम बोलते हैं इथेनाइल। क्या बोलते हैं? इथेनाइल हम उसको बोल देते हैं। तो विनाइल हमारा ऐसा बनता है, सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, ठीक है, विनाइल हमारा ऐसा बनता है, इसको इथेनाइल भी बोल देते हैं, ठीक है। अलाइल जिसमें C H two double bond C H C H two single, ठीक है, और इथाइलिडीन बनता है हमारा C H three C H C H two, और मिथाइलिडीन बनता है आपका C H two double bond, इस तरह से। तो विनाइल जो कंपाउंड है हमारा वो जनरली हमारा इथेनाइल बोलते हैं। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। यहाँ पे आप आंसर की देख सकते हैं ये, ठीक है, ये आंसर की पड़ी हुई है, तो आप ये देख सकते हैं, मैच कर लीजिएगा एक बार, जो मैंने आंसर बताए हैं उसी के हिसाब से चलिएगा। और यहाँ पे जो आपका टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, Pariksha app डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। GKTRICK50 कोड यूज़ करना है तभी आपको जो है 50% ऑफ मिलेगा, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।